सो हेलो स्टूडेंट, तो देखिए आपके स्क्रीन पे एक सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। कहा गया है three charges q q and minus two q are fixed on a vertices of an equilateral triangle plate of edge length A. This plate is in equilibrium between two very large plates having surface charge density sigma 1 and sigma 2 respectively. चलिए इस स्टेटमेंट को पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात, हमारे पास एक ट्रायंगल है, एक equilateral triangle है, ठीक है। और बच्चों इसके दो साइड से एक पैरेलल प्लेट के पैरेलल प्लेट ली गई है, इसको भी बना। तो देखिए कहा गया है कि इस प्लेट्स पे जो चार्जेस दिए गए हैं, ठीक है, एक पे चार्ज सिग्मा σ वन दी गई है और दूसरे पे चार्ज σ टू दी गई है, और ये हमारा ट्रायंगल है। यहाँ पे चार्जेस जो दी गई q दी गई है, दूसरे पे भी q दी गई है और एक पे माइनस -2q दी गई है, है कि नहीं। तो इसमें कहा जा रहा है कि बच्चों इसके सेंटर से सेंटर से होता हुआ एक हमें यहाँ पे छोटा सा एक एंगुलर ऑसिलेशन से प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि इस सरफेस से क्या है, perpendicular होता हुआ आ रहा है। तो इसको हम छोटे से एंगुलर ऑसिलेशन देने वाले हैं, ठीक है। और कहा जा रहा है कि हमें इसकी टाइम पीरियड निकालनी है, इस ऑसिलेशन की टाइम पीरियड निकालनी है, जबकि moment of inertia हमें कितनी दी गई है, एल दी गई है, ठीक है। तो इस सिचुएशन को समझते हैं। सपोज दैट बच्चों यहाँ पे दो पैरेलल प्लेट जो लिए गए, यहाँ पे जो चार्जेस σ वन है, तो एक पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी बच्चों, चार्जेस बताई नहीं गई है बच्चों, जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी कुछ इस प्रकार से आएगी, दोनों सेम डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में। तो इलेक्ट्रिक फील्ड एक के लिए होता है बच्चों sigma by two epsilon naught, तो हमें यहाँ पे ई नेट निकालनी पड़ेगी। तो ई नेट का वैल्यू कितना आ जाएगा, ई नेट का वैल्यू आ जाएगा, मान लेते हैं एक sigma one minus sigma two, और इसको हम रखेंगे मॉड के अंदर, okay, by two epsilon naught. तो ये आ गया हमारे पास क्या, ई नेट का वैल्यू, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। दूसरी बात बच्चों, हमें यहाँ पे ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे इस ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर जहाँ पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देख रहे होंगे कि एक तरह का डाइपोल बना रहा है, ये एक तरह का क्या बना रहा है, एक इस डायरेक्शन में डाइपोल बना रहा है और एक इस डायरेक्शन में डाइपोल बना रहा है। तो ये जो डाइपोल की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से, इस डाइपोल की डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से, पी वेक्टर हमारे यहाँ पे, पी वेक्टर यहाँ पे, और साथ ही साथ इसका रिजल्टेंट कौन देगा, बीच वाला देगा पी नेट। तो हम पहले यहाँ पे नेट डाइपोल मोमेंट निकाल लेते हैं बच्चों। नेट डाइपोल मोमेंट साथ ही साथ मैग्नीट्यूड निकालेंगे, तो इसका फॉर्मूला होता है नेट डाइपोल मोमेंट का पी स्क्वायर प्लस फिर से दूसरी की भी हो जाएगा पी स्क्वायर प्लस बीच वाले का जो हमारा two P square cos theta हो जाएगा। और कॉस थीटा equilateral triangle में एंगल हमारे पास कितना होती है बच्चों, सिक्सटी, तो ये वाला पार्ट भी हमारा सिक्सटी डिग्री, तो कॉस सिक्सटी डिग्री, है कि नहीं। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो two P square plus two P square into cos sixty is one by two, तो टू से टू कैंसिल हो गया, इसको रूट के अंदर डालेंगे, जो कि हमारा वैल्यू कितना आ गया बच्चों, वैल्यू हमारे पास आ गया under root three P square. इसको हम लिख सकते हैं अंडर रूट थ्री और पी, है कि नहीं, और इसको हम साथ साथ क्या लिख सकते हैं, under root three Q A के बराबर लिख सकते हैं। P is equal to Q A होता है, होता है कि नहीं होता है बच्चों, ठीक है बच्चों, समझ में आया। क्योंकि यहाँ पे जो डायपोल मोमेंट है, यहाँ पे दोनों के बीच में डिस्टेंस कितनी है, ए है, टू ए तो है नहीं, तो नेट डायपोल मोमेंट हमारे पास यहाँ पे आ चुका है under root three Q A, okay. Next बच्चों, अब यहाँ पे देखा जाए तो टॉर्क हमें निकालना है, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, torque is equal to P cross E.
होती है कि नहीं होती है? इसी को हम लिख सकते हैं पी साइन थीटा, ठीक है। अब देखिए पी नेट हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो लिख सकते हैं under root three torque is equal to under root three Q A into electric field की वैल्यू हमने निकाला है sigma one minus sigma two का mod by two epsilon naught, ये निकाला है ना बच्चों, और साइन थीटा, साइन थीटा की जगह बच्चों यहाँ पे थीटा लेंगे, क्यों? क्योंकि ये जो एंगल यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है small angular oscillation, that means जब इस केस में थीटा जो है हमारा बच्चों, थीटा क्या है, बहुत स्मॉल है, sine theta, sine theta is very small, तो साइन थीटा जो हो जाएगा ये किसके बराबर हो जाएगा, थीटा के बराबर हो जाएगा। तो ये हमारे पास टॉर्क का वैल्यू है बच्चों। टॉर्क की रिलेशन है हमारे moment of inertia के साथ क्या, L alpha is equal to under root three Q A sigma one minus sigma two का mod by two epsilon naught into theta. इस थीटा को हम इस साइड लाने की कोशिश करेंगे बच्चों, ठीक है, थीटा को हम इस साइड लाने की कोशिश करेंगे। और बच्चों जो अल्फा जो हमारा होता है, अल्फा, अल्फा की फॉर्मूला होती है आपको याद होगा, अल्फा इज इक्वल टू होता है ओमेगा स्क्वायर इंटू थीटा, ठीक है। तो हम अल्फा की जगह लिखेंगे एल इंटू, अल्फा की जगह लिखेंगे ओमेगा स्क्वायर इंटू थीटा, ये थीटा को नीचे लाएंगे, theta is equal to root three Q A sigma one minus sigma two by two epsilon naught. Okay, theta से थीटा कैंसिल हो जाएगा, L into omega square, omega is equal to two pi by T होती है, हमें पता है, इसके हम क्या कर देंगे स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, under root three Q A sigma one minus sigma two by two epsilon naught, ठीक है। अब इसको फर्दर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं बच्चों, क्या आ जाएगा, दिस इम्प्लाइज, इसको उल्टा कर देते हैं तो T square by four pi square L is equal to लिख सकते हैं two epsilon naught by under root three Q A sigma one minus sigma two, ये लिख सकते हैं। अब हम टी की वैल्यू निकालेंगे, तो बच्चों इस साइड निकालता हूँ मैं, तो टी इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, अभी टी स्क्वायर ही रखता हूँ, T square is equal to इसको उस साइड मल्टीप्लाई करेंगे, two epsilon naught into four pi square L by under root three Q A sigma one minus sigma two. Okay, तो टी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट ओवर, जब रूट ओवर इसके ऊपर पूरा देंगे तो ये फोर पाई स्क्वायर को हम बाहर लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, टू पाई लिख सकते हैं, रूट ओवर पूरा दे देते हैं, तो two epsilon naught L by under root three Q A sigma one minus sigma two. देखिए बच्चों हमारे पास टाइम पीरियड का वैल्यू आ चुका है, जो कि हमारा क्या है, ऑप्शन नंबर थर्ड। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो सोल्यूशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें अगर जो ये थोड़ा भी आपको हेल्पफुल पहुंचा होगा तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you.